Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं हूं divya sharma. गर्मियों में मेथी और हल्दी खाने की बजाय आप ये चीज़ खाइए। अगर आप भी हल्दी का सेवन दर्द को दूर करने के लिए, सूजन को दूर करने के लिए करते हैं, या फिर आप मेथी दाने का यूज़ joint pain से बचने के लिए या joint pain से बचाव के लिए करते हैं, या वात जैसी प्रॉब्लम को अपनी बॉडी से दूर करने के लिए करते हैं, हड्डियों की मजबूती के लिए करते हैं, या फिर घुटनों के दर्द से बचे रहने के लिए करते हैं, तो उसकी बजाय आप इन चीज़ों का सेवन कीजिए। जो चीज़ आज मैं इस वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ उसमें भरपूर मात्रा में कैल्शियम है, जो कि आप हल्दी वाले दूध से लेते हैं। लेकिन गर्मियाँ चल रही हैं तो अगर गर्मियों के मौसम में आप हल्दी वाला दूध लेंगे या फिर मेथी का प्रयोग करेंगे, इसकी तासीर गर्म होने के कारण, मौसम गर्मी का होने के कारण आपको बहुत नुकसान हो सकते हैं। तो आज मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ बता रही हूँ जिसका सेवन करके आप भरपूर मात्रा में कैल्शियम ले सकेंगे और भी उनसे बहुत सारे बेनिफिट होते हैं जो आप बहुत आराम से ले सकेंगे। तो सबसे पहले आपको बता दूं कि आप हल्दी वाला दूध या मेथी पानी में भिगोकर सुबह लेना बंद कर दीजिए। गर्मियां हैं तो इसकी तासीर बहुत गर्म होती है, जो कि हाई बी पी को पैदा कर सकती है या फिर आपको हाथों पैरों की जलन दे सकती है। तो इसकी बजाय आप गिलोय का सेवन कीजिए। जिस तरीके से आप बॉडी में से वात को दूर करने के लिए, हड्डियों को मजबूती के लिए या फिर घुटनों के दर्द से बचे रहने के लिए या joint pain से लड़ने के लिए आप हल्दी वाला दूध पीते हैं या मेथी का पाउडर लेते हैं, तो उसकी बजाय आप दो चम्मच गिलोय का जूस पी सकते हैं। गर्मियाँ चल रही हैं तो आप नॉर्मल पानी में दो चम्मच गिलोय का जूस मिक्स करके पी लीजिए। ये शरीर के दर्द को दूर करता है, हाथों पैरों पे आने वाली स्वेलिंग को दूर करता है, डायबिटीज़ से लड़ने में मदद करता है, जोड़ों के दर्द को दूर करता है। जिनके भी घुटनों में दर्द होता है उनको ये चीज़ दिन में दो बार लेनी चाहिए, यानी सुबह और शाम लेनी चाहिए, जिनको भी joint pain या फिर घुटनों में दर्द रहता है। इसके अलावा जिनका डाइजेस्ट सिस्टम अच्छे से काम नहीं करता, मेटाबॉलिज्म बहुत स्लो है, तो उनको भी दिन में एक बार यानी सुबह खाली पेट इसका सेवन करना चाहिए। जिनकी हड्डियां बहुत कमज़ोर हैं, बहुत जल्दी टूट जाती हैं, कैल्शियम की बॉडी में कमी है, तो वो हल्दी वाला दूध ले रहे थे अगर आप सर्दियों में, तो अब वो गिलोय का जूस पीना शुरू कर दीजिए। इसके अलावा माइंड को शार्प बनाने के लिए भी आपको गिलोय का जूस पीना चाहिए। तो अब मैं आपको बताने जा रही हूँ दूसरी चीज़ कौन सी है जिससे एसिडिटी भी दूर होती है, बॉडी में से वात भी दूर होती है और सारे बेनिफिट मिलते हैं जो आपको गिलोय से मिल रहे हैं। तो वो दूसरी चीज़ है। वीडियो में आगे चलने से पहले आपसे एक निवेदन है, रिक्वेस्ट है, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है तो आप लाइक ज़रूर करिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। अगर आप ऐसे ही हेल्थ से संबंधित और इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो आप मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आपको हर नई इन्फॉर्मेशन और उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे।
Aloe vera juice, आप सुबह खाली पेट चार चम्मच एलोवेरा जूस पीजिए। ये हाथों पैरों की जलन को दूर करता है, बॉडी में से एसिडिटी को दूर करता है, बॉडी में जितनी भी वात और एसिड बनता है उसको बाहर करने की एबिलिटी, योग्यता रखता है ये aloe vera juice. Aloe vera juice के अंदर पचहत्तर ऐसे विटामिन्स और मिनरल्स पाए जाते हैं जो हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी है। ये हमारी बॉडी को डिटॉक्स करता है, खून को साफ करता है, कॉन्स्टिपेशन जैसी प्रॉब्लम नहीं होने देता, स्किन पर ग्लो लाता है। जो भी लोग एलोवेरा जूस पीते हैं, जिनकी हेयर फॉल बहुत ज़्यादा होता है, डैंड्रफ बहुत ज़्यादा होता है, आपके बाल बहुत ड्राई हैं या फिर दो मुँहे हैं बाल, तो आपको भी रोज़ाना एलोवेरा जूस पीना चाहिए। इसके अलावा अपने लीवर की कार्यक्षमता को बढ़ाने के लिए भी एलोवेरा जूस पीना बहुत फ़ायदेमंद है। अब आपके मन में एक सवाल होगा कि हम एलोवेरा जूस लें या फिर गिलोय का जूस लें, तो आप इन दोनों चीज़ों को मिक्स करके, यानी दो चम्मच आप एलोवेरा जूस ले लीजिए, यानी कि दो चम्मच आप गिलोय का जूस ले लीजिए और चार चम्मच एलोवेरा जूस ले लीजिए। उसे एक गिलास नॉर्मल पानी लेना है, एक गिलास, उसके अंदर ये छः के छः चम्मच मिक्स करके सुबह खाली पेट पी लीजिए। तो ये सारे बेनिफिट आपको मिलेंगे, यानी कि जोड़ों का दर्द से आप बचे रहेंगे, वात और एसिड से बचे रहेंगे, शरीर के दर्द यानी मसल पेन से बचे रहेंगे, एसिडिटी नहीं होगी, हड्डियाँ भी मजबूत बनेगी। एक काम आप और करिएगा, रात को सोते टाइम, जैसे अब गर्मी बहुत पड़ रही है, धीरे धीरे और बढ़ जाएगी गर्मी, तो आप अपनी बॉडी को ठंडक देने के लिए और बॉडी में सारे मिनरल्स पूरे करने के लिए, एनर्जी बनाए रखने के लिए, बॉडी में कैल्शियम को बनाए रखने के लिए आप दूध के अंदर एक चम्मच गुलकंद को मिक्स करके लीजिए। गुलकंद के अंदर अच्छी मात्रा में कैल्शियम होता है जो हमारे माइंड को रिलैक्स करता है, एक्टिव बनाता है। तो ये चीज़ें बहुत आसान हैं, आप इनका सेवन कीजिए बजाय गर्मी के अंदर मेथी और हल्दी का सेवन करने से। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। अगर आप कुछ पूछना चाहते हो तो अपने कमेंट्स के थ्रू ज़रूर पूछिए, आपके हर एक सवाल का जवाब ज़रूर दिया जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay healthy, always be happy. Thank you for watching my video. Okay, bye.